नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले जल्दी प्राप्त हो। साथ ही वीडियो को ज़रूर लाइक भी करें। तो दोस्तों, मैं बात करूंगा इस वीडियो में RAS 2018 5 अगस्त को एग्ज़ाम है, लेकिन इस पर भी संकट के बादल मंडरा रहे हैं। प्री एग्ज़ाम है जो RAS 2018 की 5 अगस्त को होनी है, लेकिन संभावना ऐसी है कि ये एग्ज़ाम शायद 5 अगस्त को ना हो। तो संपूर्ण जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये वो खबर देख सकते हैं, अब तक नहीं तैयारी होगी या नहीं RAS परीक्षा, RPSC में न स्थायी न कार्यवाहक अध्यक्ष। तो दोस्तों, अभी तक RPSC के जो अध्यक्ष राधेश्याम जी के बाद कोई भी फ़िलहाल इसका अध्यक्ष पद नहीं दिया गया है। तो एक महीने से भी कम वक्त, लेकिन नहीं छपे हैं पेपर। तो एक महीने से भी कम वक्त बचा है, लेकिन अभी तक पेपर नहीं छपे हैं। दोस्तों, ये खबर आप देख सकते हैं राजस्थान पत्रिका के अजमेर संस्करण की है, आज ही की खबर। राजस्थान लोक सेवा की RAS एवं अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2018 पर संकट मंडरा रहा है। अव्वल तो आयोग में न स्थायी अध्यक्ष है न ही कार्यवाहक है, जिस अब तक पेपर भी नहीं छपवाए गए। कम समय में तैयारियां मुश्किल, ऐसे में परीक्षा को लेकर संशय की स्थिति बनी हुई है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने 5 अगस्त को RAS प्रारंभिक परीक्षा 2018 तय किया है। आयोग करीब 5,10,000 आवेदन मिले हैं। आयोग ने राज्य के सभी जिला मुख्यालय पर एक ही पारी में परीक्षा आयोजित कराने का फैसला किया है, लेकिन अब परीक्षा केंद्र बढ़ाने पड़ेंगे। लेकिन परीक्षा के आयोजन को लेकर स्थिति असमंजस बनी हुई है। कैसे कराएंगे परीक्षा? डॉक्टर आर एस गर्ग के बाद आयोग में 2 मई से स्थायी अध्यक्ष नहीं है। सरकार ने स्थायी अध्यक्ष ने किसी सदस्य को कार्यवाहक प्रभार दिया है। ऐसे में RAS प्रारंभिक जैसी महत्वपूर्ण परीक्षा कराना आसान नहीं है। आयोग के 6 सदस्य किस हैसियत से परीक्षा कराएंगे, इसको लेकर पेचीदगियां बढ़ गई हैं। तो दोस्तों, एक महीने में जो अधिकृत सूत्र हैं उनके द्वारा जानकारी लगी है कि प्रिंटिंग प्रेस से छपाई कराई जाए, उनकी बाइंडिंग और परीक्षा केंद्रों तक पहुंचाना आसान नहीं है। पेपर प्रिंटिंग और अन्य कार्य बेहद गोपनीय होते हैं। स्थायी अथवा कार्यवाहक अध्यक्ष यह प्रक्रिया अंजाम देते रहे। पहली बार है जब आयोग में RAS प्रारंभिक परीक्षा के वक्त कोई अध्यक्ष नहीं है। तो दो आयोग की मंशा पर निर्भर एक जो नाम ने छापने की शर्त पर दो जो पूर्व दो अध्यक्ष रहे हैं RPSC के, उन्होंने बताया है कि परीक्षा कराना आयोग की मंशा पर निर्भर है। पिछले दिनों सामान्य कामकाज साक्षात्कार के अलावा कई ऑनलाइन तथा ऑफलाइन परीक्षा आयोजित हैं, लेकिन सरकार को स्थायी या कार्यवाहक अध्यक्ष जैसी असमंजस की स्थिति साफ करनी चाहिए और आयोग को समय रहते पहले भी सूचना देनी पड़ेगी अभ्यर्थियों को कि ये एग्ज़ाम कब होगा।
तो बहुत बड़ी मुसीबत दोस्तों इस आरएएस भर्ती 2018 पे, क्योंकि ये जो पत्रिका की खबर के अनुसार एक महीने से कम का समय बचा है और अभी तक पेपर नहीं छपे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक महीने में इतनी तैयारी करना कैसे संभव होगा। तो दोस्तों उम्मीद करिएगा ये एग्ज़ाम, मैं तो ये कहूँगा तय समय पर हो, जिससे स्टूडेंट्स को, अभ्यर्थियों को परेशानी ना हो, लेकिन आसार तो ऐसे नहीं लग रहे हैं। तो दोस्तों ये मुझे मुनासिब लगा कि ये जानकारी आपसे साझा करूं, तो मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया है। तो दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब।